हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, संस्क्रित क्लाशी विड डॉक्टर सुशिला आज हम पढ़ेंगे वर्ण के बारे में दोस्तों जो वर्ण का चैप्टर है, यह हमारा वो चैप्टर है जो हमने स्कूल में जान जाते हैं, सबसे पहले यही पार्ट पढ़ा था और इसके बारे में हम पहले से ही बहुत कुछ जानते हैं और आज इस चैप्टर से ही ह-ट, सी-ट, आ-ड, यूपिट, एट में इतने सारे पसंद पूछे जाते हैं यानि के 4-5 क्यूशन इसी चैप्टर से पूछे जाते हैं, इसलिए हमें इस वीडियो को अच्छी परकार पढ़ना है और आन्त तक बने रहना है ताकि आपको वर्ण के बारे में सारी जानकारी मिल जाए और जब भी एक्जाम में कोई भी पसंद आई स्पार्ट से रिलेटिड आप उसको अच्छे से कर सकें तो आई ये शुरू करते हैं वर्ण वर्ण किसे करते हैं? वर्ण को हम अक्सर भी करते हैं वर्ण भासा की वह छोटी से छोटी इकाई है जिसके हम ज्यादा से ज्यादा तुकड़े नहीं कर सकते हैं यानि के भासा की छोटी से छोटी छोटी से छोटी इकाई जिसके और अधिक तुकड़े नहीं उसे हम वर्ण कहते हैं ठीक है दोस्तों वर्ण की परिभासा है भासा की छोटी से छोटी इकाई जिसके और अधिक तुकड़े नहीं उसे हम वर्ण कहते हैं और जो वर्ण है इसी को हम जो ये इकाई है इकाई का दूसरा नाम है दावने आनि के भासा की छोटी से छोटी इकाई को ही हम दावनी भी कहते हैं और इस देखो क्या हो गया वर्ण का नाम क्या हो गया वर्ण को हम अक्सर भी कहेंगे दावनी भी कहेंगे जो भासा की हमारी छोटी से छोटी इकाई है ठीक है फिर इसे हम क्या कहेंगे इकाई दावनी और अक्सर अगर एक्जाम में यह पूछा जाए कि अक्सर किसे कहते हैं दावनी किसे कहते हैं और अगर यह पूछा जाए कि भाषा की छोटी से छोटी इकाई को क्या कहते हैं तो आपको पता होना चाहिए भाषा की छोटी से छोटी इकाई दावनी होती है उसी का नाम इकाई है और इकाई का नाम अक्सर है ठीक है आपको पता चल गया वर्ण किसे कहते हैं फिर है हमारा इसका संस्क्रत में है नए सीयते ने शे टीक वा आक्षण यानि कि वर्ण वह अक्सर है जिसके अधिक से अधिक तुकड़े ना हो उसे ही हम अक्सर कहते हैं या वर्ण कहते हैं आपको समझ में आ गया हो गया वर्ण की प्रिभासा क्या होती है जैसे ए आ चै टै टै पै यह जितने भी श्वर और वेंजन है यह सारे हमारे वर्ण है ठिक है फिर है हमारा वर्ण माला जो वर्ण माला है इसके अंदर दो साथ है वर्ण और माला यानि वर्णों की माला जैसे हम फूल माला कहते हैं उसी परकार से वर्णों के व्यवस्थित समूं को वर्ण माला कहते है वर्णों के व्यवास्थित स्रमूं को वर्ण माला कहते हैं जिस तरह से वर्ण कंटीनू आते हैं जैसे हमारे वर्ण कितने हैं अभी बताते हैं यानिके वर्णों के समूं को हम वर्ण माला कहते हैं कितने हमारे इस वर्ण माला के अंदर हमारे श्वर्ण आएंगे, वेंजन आएंगे, ठीक है, हमारे कितने वेंजन है, 33 वेंजन है, और ये कितने है, 12, और इसके साथ में ही अयोगवा, ये जुड़ जाते हैं, जो अयोगवा है, ये 12, जैसे 12 स्वर्ण और इसके जो, ये मैंने अलग निकाल दिये, वे क्या थे, अनुश्वार, अनुनाशिक और विशर्ग, ठीक है, ये हमारे 48 हो जाएंगे, ये क्या है, त्तिन अयोगवा है, 12 स्वर्ण है, और 33 वेंजन है, तो इस लिए जो हमारी वर्ण माला है, उसके 48 वर्ण है, अगर पूछ लिया जाएं कि वर्ण माला में कितने वर्ण है, तो आपको पता हो ना चाहिए, कहीं हम ये निकाल देना चाहिए, तो हमें पता होना चाहिए कि जो अयोगवा है अनुश्वार है यह और विशर्ग है यह हमारे एक एक है तो इस तरह से हमारे 48 वर्ण हो जाएंगे वर्ण माला के अंदर ठीक है पिर है हमारा स्वर्ग कितने परकार के होते हैं जो हमारे स्वर्ग है पहले है स्वर्ग किसे कहते हैं वे वर्ण जो बिना किसी दूसरे स्वर्ग की शायता से या किसी दूसरे वर्ण की शायता से ना बोले जाएं यानि कि ऐसे स्वर्ग जो स्वर्ग अपनी ही एक ऐसी सवतंत्र इकाई है जो बिना दूसरों की शायता के बोले जाते हैं ठीक है तो यानि कि इस स्वर्ग के बोलने में किसी की शायता नहीं ले जाती बिना किसी की साहता के स्वर्वे होते हैं जो बिना किसी की साहता से बोले जाएं ये हमारे संख्या में बारा है जैसे ए छोटी इ बड़ी इ छोटाओ बड़ाओ री ए आई ओ आओ एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ठीक है हाँ एक हमारी संस्क्रट में लड़ी है ठीक है और जो यह है कि अंग और यह यह हमारी क्या है यह है यह अनुश्वार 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 और विश्यर्ग है ठीक है तो आपको यह पता चल गया होगा कि जो हमारे यह है इतने यह हमारे नीचे के क्या है यह अयोगवा यह हमारे तीन है नीचे जो यह पता चल जाएगा कि यह बारा स्वर है यह तीन हमारे अयोगवा है जो मैंने फोटी एट बताई थे वर्ण माला में वर्ण वे हैं यह सारी ठीक है तो आपको सुन में आ गया होगा बारा वर्ण है अब हम देख रहे हैं कि जो वर्ण है यह कितने तरह के होते हैं जो हमारे स्वर है यह हमारे है तीन परकार के पहला है हमारा हर्ष्वर स्वर इसको हम मूल स्वर भी करते हैं जो हर्ष्वर स्वर है इनके बोलने में सबसे कम समय लगता है जैसे ए छोटी ए छोटा उ लरी और अरी यह हैं हमारे मूल स्वर यानि कि इनके बोलने में सबसे कम समय लगता है कई बारी पूछ लिया जाता है कि मूल स्वर बताईए इन में से चाटके तो आपको हर्ष्वर स्वर तो आपने सुना होगा लेकिन आपको यह पता होना चीए कि जो हर्ष्वर स्वर है उनको ही हम मूल स्वर कहते है जो बिना किसी की साइदा के और बहुत जल्दी से कम समय में बोलने जाते हैं, ठीक है, फिर दूसरा है हमारा देर्ग, देर्ग स्वर वे हैं, जिनके बोलने में हर्षव स्वर से दुगना समय लगे, किस से समय लगे दुगना, हर्षव स्वर से, यानि के हर्षव स्वर में सबसे कम, देर्ग में हर्षव स्वर से दुगना ठीक है जैसे इसके अंदर कौन-कौन से हैं जैसे आ बड़ी ई बड़ा उ और बड़ी री इस तरह से ठीक है यह हमारे क्या है देरगस्वर यह हमेशा दूसरे वेंजनों के सहयोग से बोले जाते हैं इनके अंदर कुछ ऐसे सब्द है जो दूसरे उनके से बने हुए हैं फिर है हमारा प्लूटस्वर जो प्लूटस्वर है इसमें क्या है कि जो देरगस्वर है इससे दुगना समय लगता है प्लूटस्वर के बोलने में या हम यह कहें कि जिसके अंदर जिनके उचाड में ऐसे स्वर जिनके बोलने में हर स्वर से तीन गुणा समय लगे उशे हम क्या कहेंगे तीन गुणा किसे हर स्वर से और दिर्गस्वर से या तो हम हर स्वर से तीन गुणा कहें या दिर्गस्वर से दुगना कहें उशे हम प्लूटस्वर कहेंगे जैसे जैसे हम एक सब्द है जो ओम होता है वो एक अक्सर है जो हमारा प्लूटस्वर है, कई बारी पूछिए आजाता है कि प्लूटस्वर का कोई भी एक स्वर बताईए जो भी फी तिन चार अक्सर दिये गए होंगे तो आपको पता होना चाहिए कि जो एक ओम जो हम लंबी लेके अंदर बोलते हैं उसे हम ओम पैते हैं ठीक है तो ये हमारा प्लूच स्वर है फिर इसके अंदर कुछ ऐसे भी हैं कि जो सहियूक्त स्वर है ठीक है जैसे हमने सहियूक्त बेंजन तो पड़े थे लेकिन हमने सहियूक्त स्वर नहीं पड़े थे ठीक है तो अभी मैं आपको बताऊंगी देखना सहियूक्त स्वर क्या कौन कौन से है जो सहियूक्त स्वर है ये वे है इनको हम मिश्रित स्वर भी बोलते हैं यानिके जिसके अंदर एक स्वर और भी जुड़ा हुआ है जैसे अपने संदी में मैंने पड़ाया आपको वहां पर द्याम से देखना ए पलस ए क्या बन गया ए ठीक है फिर ए पलस ए क्या बन गया बड़ी ए ए पलस उ क्या बन गया ओ ए पलस ओ बन गया आउ तो आप ये देखे कि हमने संयुक्त वेंजन तो पड़े हैं लेकिन हमने संयुक्त स्वर नहीं पड़े तो आप ये देखे कि किस तरह से हमारे संयुक्त स्वर और मिश्रित स्वर हैं वे कौन-कौन से जसे मैंने संदी में पड़ाया था कि जो स्वर संदी है उसके अंदर ये पड़ाया है कि A और E A बन जाते हैं A पलस A बड़ी A बन जाते हैं A पलस छोटा O बन जाते हैं और A पलस O अउ बन जाते हैं तो एक्जाम में इसलिए कई बारी पुछा जाता है कि मिश्रित स्वर छाट गया आप और नीचे इन में से कोई भी एक दिया गया होगा या यह पूछिया जाए कि सहयोक्त स्वर बताई आप कौन-कौन से हैं इन में से अगर आपने सहयोक्त स्वर यह पड़े होंगे तो आपको पता चल जाएगा क्योंकि आपने अभी तक सहयोक्त वेंजन पड़े हैं सहयोक्त स्वर नहीं पड़े हैं तो इसलिए आपको इस बात का ध्हान रखना है कि संयूक्त वेंजन की तरह ही हमारे संयूक्त स्वर भी होते हैं, ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा, स्वर, चार परकार के पड़े हमने, हर्स्वर स्वर, देर्ग स्वर, प्लूट स्वर और संयूक्त स्वर, अब हम प सबसे पहले हैं, वेंजन कीसे कहते हैं और ये हमारी संख्या में कितने हैं, ये हमारी संख्या में 33 हैं, और वेंजन उन्हे कहते हैं, जिनके उठाण में किसकी साहता ली जाए, सवरों की सायता से लिए या हम ये भी कह सकते हैं वे वर्ड जो सवरों की सायता से बोले जाए तो आपने ये बात याद रखनी है हम वेंजन उन्हें कहेंगे जो सवरों की सायता से बोले जाए जैसे जितने भी वेंजन हैं जैसे हमारे कैच ये हैं इनके अंदर जब आप बोलेंगे तो इन सबके अंदर हमारी एकी आवाज आती है और अगर हम ये इसके तीकी मातरा लगा दे तो इसके अंदर तै पलस इसलिए बताय गया कि जिनके उचाण में सवरों की साहता ली जाए उन्हें हम क्या कहेंगे वेंजन कहें फिर है इसके अंदर जो वेंजन है उनके अंदर अब ये मैंने बताने कि वेंजन के अंदर सवरों की साहता ली जाती है ठीक है लेकिन वेंजन के अगर हलन्त लगा दे ये इसको हम संस्कृत में कहते हल यानि कि हलन्त लगा दे तो इसके अंदर स्वर नहीं है जैसे तै है इसके अंदर तै नहीं है ए की आवाज ये आदा तै है इसके अंदर स्वर नहीं है इसलिए हम क्या करेंगे ये ऐसे है और अगर हलन्त इसके नहीं है तो इसके अंदर तै पलस ए इस तरह से है सुन में आगए आपको कि अगर वेंजन के हलन्त है ये ये साइन है तो क्या हो जाएगा उसके अंदर स्वर की आवाज नहीं आएगी क्यों पहले ही आदा हो गया हलन्त का मतलब ही क्या होता है आदा तो आप इस बात का ध्यान रखना कि इसके अंदर जहां किसी भी वेंजन के पीछे अगर हलन्त लगा हुआ है तो हम उसको क्या करेंगे उसके अंदर हम A प्लस नहीं करेंगे इस बात को आपने ध्यान रखना कभी आप यह सोचे कि वेंजन तो ऐसे पढ़ाई थे कि वेंजनों के अंदर तो स्वर होते ही है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कभी भी जहां पर हलन्त हो उन्हें हम और श्वर अपने आप में हैं वें अपने आप बोल दे जाते हैं तो अब हम देखेंगे कि वेंजन कौन कौन से हैं वेंजन आप देखें यह हैं हमारे कितने हमारे थर्टी खे ठीक है कैसे देखो जो हमारे यह हैं के खे गे गे आप देखेंगे कि ये सब के सब की लाइन में हमारे पांच वर्ण है और जो पांच वर्ण है तो इनको हम पहले सब के नाम से जानते हैं इने हम जो भी पांच पांच है ये एक लाइन में इनको हम सब कहते हैं यानि कि आप देखें कि जिस तरह से तो इसका नाम हम क्या कहेंगे कवारगे चे छे जे जे यहाँ पर भी पांच है तो हम इसके नाम से जानेंगे चवारगे फिर तै ठै डै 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 अने इसको हम कहेंगे तवारगे तै ठै डै धै ने तवारगे पै फै बै भै मैं पवारगे यह हमारे 25 ऐसे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छेड़े, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, सोड़ा, सतरा, ठारा, उन्निस, बीस, इक्टिस, बाइस, तेरे, सोविस, पत्चिस यह हमारे 25 जो वैंजन है, यह हमारे क्या है, स्पर्स वैंजन 25 वैंजन है, जो हमारे क्या हो गए, स्पर्स वैंजन यह आप अच्छे से अब याद कर लेना, क्योंकि जब हम इनका उचान स्थान पढाएंगे, तब आपको मैं यह बताऊंगी कि कवर्ग चवर्ग तवर्ग तो आपको इस तरह से अच्छे से याद हो जाने चीए कि कवर्ग का मतलब क्या है चवर्ग का मतलब क्या है तवर्ग का मतलब क्या है तवर्ग का मतलब क्या है पवर्ग का मतलब क्या है क्योंकि दोस्तों देखो हमने ये पढ़े तो पहली क्ला आये तो इसमें कोई वो नहीं है क्योंकि भूल भी जाते हैं तो कोई बात नहीं आप इनको अच्छे से याद कर लेना क्योंकि यह चर्पटर ऐसा है जो हमेशा सभी़ परकार के टेस्टोंalts प्रश्टों में जो टीचर से रिलेटिड एक्जाम है इनमें इसी चेप्टर से रिलेटिड भूँच ज्यादा प्रसन आते हैं कहीं उचारिस्थाल में आएंगे कहीं वर्ण विछेद में आएंगे कहीं वर्ण संयोजन में और वर्ण ये जिस तरह से स्वर वेंजन कौन- से हैं ये जो हमारे जिस भी वर के अंदर पांच होंगे तो उसके पहले अक्सर से उनको जाना जाता है तो यह हमारे 25 क्या है फिर है हमारे sniff पार्श वेंजन क्यूं कहलाते हैं इसलिए कैलाते हैं कि जिन पके उचाण में जीव यानिके तैम जीवा इसको बोलते हैं मुख क मुख के अवयव क्या होते हैं कि मुख के अवयव होते हैं कि मुख के अंदर जितने भी अंग है जैसे जीव, दान, तालू, मुर्दा ये सारे इनका स्पर्ष करते हुए इनका उचान होता है इसलिए उनको हम स्पर्ष माने छूनना यानि कि टच करना कि जो भी जब भी हम बोलते हैं तो जीव हमारे मुख के अंदर जितने भी अवयव हैं जितने भी अंग हैं उनको स्पर्ष कर करते हुए यह इनका वेंजनों का उचान होता है इसलिए हम इनको स्पर्स वेंजन कहते हैं फिर हैं हमारे अंतस्थ वेंजन को छे हैं यह हमारे हैं कैसे मैं तक जो हमारे कैसे मैं तक हैं यह हमारे सारे क्या हैं स्पर्स वेंजन ठीक है अब हैं हमारे अंतस्थ वेंजन जो अंतस्थ वेंजन है इसका क्या आर्थ है इसका आर्थ है बीच में स्थीत यानिके बीच में रखे हुए थीक है तो इसको हम कहेंगे अंतस्थ वेंजन यानिके जीन वर्नों के उचाण में स्वर और वेंजन जिनके उचाण में स्वर और वेंजन दोनों के गुण विद्यमान हूं उन्हें हम क्या कहेंगे अंतस्थ वेंजन ये हमारे चार है ये रे ले और वे ये हमारे चार है अंतस्थ वेंजन जो जिनके उचाण में स्वर और वेंजन दोनों की शायता से बोले जाते हैं फिर है हमारा उसमे वेंजन जो हमारे उसमे वेंजन है उसमे माने गर्म यानि के इस जो उसमे वेंजन है जब इनका उचाण करते हैं हवा रगड़ खाती हुई या घर्षन के साथ मुख से बाहर निकलती है उसे हम उसमे वेंजन कहते हैं या जिन वर्नों के उचाण में उसमा पैदा हो उन्हें हम उसमे वेंजन कहते हैं ये हमारे चार है जैसे ये हमारे चार उसमे वेंजन है जिन का उचाण करते हुए हवा रगड़ खाती हुई बाहर निकलती है निके घर्षन के साथ मुख से बाहर निकलती है और जिनके उचाण करने में उसमा उस्मा का मतलब है गर्म अनके गर्म हवाजे बहार निकलते हैं जिनका उचान करने में उन्हें हम उस्में वेंजन कहते हैं इसका दूसरा नाम भी है उस्में वेंजन को हम इस द्वी वरित वेंजन भी कहते हैं इसका हमेशा याद रखना कि जो हमारा उस्में वेंजन है इसको हम क्या कहेंगे इस द्वी वरित वेंजन भी कहते हैं कई बार आज कल पहले तो ये उस्में वेंजन कहते थे लेकिन आज कल क्या हो गया इसका दूसरे नाम ये रख दिया एक जाम है lease दूसरे नाम पूछे जातीय कि ताकि बच्चों को पता ना हो और बच्चे गल्ती करें और वे तुरंत नमबर काटें तो आपको इसले पता होना चाहिए कि जो उसमें वेंजन है उसका दूसरा नाम क फिर आता हमारा सन्यूक्त वेंजन. सन्यूक्त वेंजन वे होते हैं कि जब एक वेंजन के साथ दूसरा वेंजन हो, एक वेंजन तो है ही, एक वेंजन के साथ एक दूसरा वेंजन भी जूड़ा हो. है निके एक वेंजन के साथ दूसरा वेंजन भी जुड़ा हुआ हो उसे हम क्या कहेंगे संयुक्त वेंजन जैसे अक्षन त्रें यह हमारे तीन है लेकिन आजकर एक यह अक्षर भी इसके साथ जोड़ दिया जाता है तो इसके अंदर हम देखेंगे कि दो दो वेंजन जुड़े हुए है यह पहले के साथ है जैसे क्या जुड़ा हुआ है क्या प्लस जै ठीक है और इसके जै प्लस जै इसके साथ जै प्लस जै और इसके साथ जै प्लस जै ठीक है तो आपको समझ में आ गया हुगा कि सहींग्त वेंजन कौन-कौन से है कि अक्से, त्रे, गय और स्रे यह हमारे सहींग्त वेंजन है जिनके एक वेंजन के साथ हमारा दूसरा वेंजन जुड़ा हुआ है फिर एक ऐसा एक और भी है जैसे हम यह करते हैं जैसे आपने यह अक्सर देखा होगा कि परकार तो हम किसको क्या करेंगे पह के अंदर क्या है रह तो यह भी हमारा सहींग्त वेंजन के लाएगा ठीक है लेकिन आप देखेंगे तो आपकी पाठ़पुष्टों में यही दिया गया है क्योंकि अभी मैं वर्ण सहींग्त और यह करवाऊंगी तो आपको पता होना चाहिए कि किस किस अक्सर के अंदर क्या-क्या कौन सा दूसरे वेंजन जुड़ा हुआ है किस के अंदर कौन सा स्वर जुड़ा हुआ है तो आपको यह अच्छी तरह ऐसे याद कर लेना है क्यो अंदर तीन चीज़े हैं स्वर वेंजन और अयोगवाः अयोगवाः क्या होते हैं अयोगवाः के अंदर तीन चीज़े हैं अनुष्वार अनुणाशिक और विश्वार ठीक है तो आपको पता चल गया होगा कि अयोगवा हमारे कितने हैं पूछ लिया जाता कई बारी कि अयोगवा कितने हैं तेन, पांच, साथ, दस तो आपको पता होना चाहिए हमारे तेन हैं कौन-कौन से ये भी पता होना चाहिए ये पूछ ले कि अयोगवा बता तो आपको इसके नीचे ये नाम दिये गए होंगे कि अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग, विसर्ग के साइन क्या है, विसर्ग का साइन ये है, और जो अनुनासिक है, इसका साइन क्या है, जिसको हम चांद बिंदु कहते हैं, और अनुस्वार क्या होती है, ये, जैसे अभी मैं एक सब्द लिखकर दिखाऊंगी तब आपको सही पता चिल जाएगा संसकार ठीक है अनुनासित है हमारा हस और ये क्या है जैसे इस तरह से जो विशर्ग है इसको हम है की आवाज में बोलते जैसे राम है इस तरह से ठीक है जो अनुश्वार है इसका उचाण नाक से होता है और जो अनुनासिका है इसका मुख और नासिका से ठीक है इसका उचाण होगा मुख और नासिका से और इसका किसे होगा नासिका से ठीक है यानि कि अनुस्वार हम उसे कहेंगे जिसका उचान नासिका से हो और अनुनासिक किसे कहेंगे जिसका उचान मुख और नासिका से हो और जो विशर्ग है उसका उचान किसे होता है मुख से ठीक है तो आपको ये याद रखना है कई बार पूछ लिया जाता है कि विशर का उचान स्थान बताएं कहां से होता है विशर किसे कहते हैं इसके अंदर कैसे उचान कहा जाता है तो उचान पूछेंगे तो है कि आवाज आती है मुक्से इसका उचान होता है जिन न पूछा जाए तो आपने ये पता देना है लेकिन कई बारी हम क्या करते हैं जो ये है जो विशर्ग है हमारी जिस भी सब्ग के पिछे लगेगी ये किसी भी सब्ग के पिछे लगेगी तो उसी तरह की आवाज आएगे जैसे देखो मुनी के पिछे लगे तो इसकी क्या पढ़ेंगे हम मुनी ही ठीक है फिर हो गया हमारा दूसरा इसके पिछे क्या पढ़ेंगे राम है इसमें इही ठीक है इस तरह से यहनि कि विशर्ग की अलग आवाज आएगी फिर हो गया हमारा सादू तो उनकी आवाज आएगी इसमें ठीक है इसमें A की आएगी और इसमें E की आवाज आएगी तो इस तरह से इनकी जिस सब्द के पीछे जिस सब्द के पीछे जो मात्रा लगी होगी उसी की आवाज आएगी ठीक है फिर है हमारा कई बारी जो अनुनासिक है जो अनुस्वार है देखो अनुस्वार और अनुनासिक में कुछ अंतर बताऊंगे जो अनुश्वार है इस ये हमारे ये क्या होते हैं मोलते हैं वेंजन होते हैं इसका दूसरा नाम है मोलते हैं वेंजन इसको हम मोलते हैं वेंजन भी कहते हैं अनुश्वार को इसमें क्या हो जाता है कि दोनों कई बारी अनुश्वार और अनुनासिक अनुस्वार का तो निशान आपको बता है किसका साइन है अनुस्वार का बिंदी और अनुनासी का क्या है ये अब दो अक्सर मैं दिखाऊंगे आपको इसमें डाउट हो जाता कईबारी आपको एक्जाम में इसका मीनिंग इसलिए पूछ लिया जाता है कि बच्चों कोई डाउट हो जैसे एक तो ये है हन्स इसके अनुस्वार लगे हुई है ये और दूसरा सब्द है हमारा हस ठीक है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे ये क्या हमारा जो पक्सी होता है हन्स ये वो है और ये क्या है हसना तो इस तरह से एक्जाम में वर्ण ये सब्द दे रेता है जिससे आपको पजल कर देता है कि आप ये बताओ कि कौन सा क्या है तो आपको इस तरह से इस वात का ध्यान रखना है कि इसको किस तरह से हमने इसकी क्या पैचान करनी है तो एक चीज और भी है जो मैं आपको इसी चेप्र के अंदर पना हुए आप देखो जिस तरह से पिछल बार एक्जाम में ये पूछ लिया था कि दुवीत्य वेंजन चाटी है दुवीत्य वेंजन चाटी है ये आ गया था कई बारी पेपर में तो जो दुवीत्य है इसमें देखो क्या है तुवीत्य वेंजन जब दो वेंजन यानि कि एक वेंजन का समरूप एक वेंजन का समरूप साथ में आ जाए उसे हम क्या कहेंगे दुवीत्य वेंजन जैसे कच्चा ये एक सब्द लिख्या मेंने कच्चा ठीक है दूसरा लिख्या मेंने पत्ता तो आप देखें यहाँ पर तै है यह उसी के जैसा सब्द है यहाँ पर चै है और एक और लिखते तो यहाँ पर आप देखोए इसके जैसा यह सब्द है यहाँ पर तो इसको हम दुवीत्य वेंजन कहते हैं यानिके एक वेंजन का समरूप समरूप होता है उसी के जैसे वेंजन आ जाता है तो उसे हम द्वीत्वेंजन कहते हैं तो आप इस चीज को इसके अंदर याद रखना कि कई बारी पुछेगा कि द्वीत्वेंजन चाट ये तो आपको अगर पता होगा कि द्वीत्वेंजन कह तो आप इस चीज़ को चाट पाएंगे तो दोस्तों ये था हमारा वार्ण का नो सम्झ में आ गया होगा तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप कॉमेंट बोक्स मेंगर ज़रूर बताएँ और आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड में सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नेश्ट वीडियो का अपडेट पाने के लिए बैल आइकन को जरूर दबाएए वर्ण सेयोजन और वर्ण विछेद टोपी के साथ नेश्ट वीडियो में फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए आपका धन्यवाद